Hi everyone, this is Pawan Sharma. कैसे हैं आप? इस वीडियो में हम बात करेंगे निफ्टी के एनालिसिस के बारे में। निफ्टी का करंट सपोर्ट क्या है, वो ब्रेक होने के बाद अगला टारगेट क्या हो सकता है, अगर वो सपोर्ट होल्ड कर लेता है तो राइजिंग साइड में हमारा अगला टारगेट क्या रहेगा, क्या निफ्टी डेफिनेटली अगले हाई बनाएगी। तो इस बहुत सारे आपके दिमाग में सवाल हैं। निफ्टी ओवरबॉट जोन में है, बहुत सारे एनालिस्ट बोल रहे हैं कि निफ्टी का पी बहुत ज़्यादा ओवर वैल्यूड हो चुका है, एक्सपेंसिव मार्केट है। बड़े बड़े इन्वेस्टर्स, इनफैक्ट जो ZERODHA के फाउंडर, उन्होंने भी कहा है कि निफ्टी ओवर वैल्यूड है, थोड़ा सा संभल के चलें। तो इन सबको जो थोड़ा सा हम अपनी कॉमन लैंग्वेज में डिकोड करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि अगला वीक हमारे लिए कैसा रहेगा और क्या-क्या फैक्टर्स निफ्टी को पुल कर सकते हैं और क्या-क्या फैक्टर्स हमारे निफ्टी के लिए पॉजिटिव रहेंगे, ये सब चीज़ हम डिस्कस करेंगे। और फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, पहला काम तो यार अभी जाके सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कीजिएगा। ऐसा करके आप हमारे चैनल को बहुत सपोर्ट करते हैं। बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ढेरों लिंक्स अवेलेबल हैं, जिसमें से हमारा टेलीग्राम का लिंक, अगर आप लाइव सपोर्ट ढूंढ रहे हैं तो you will get no charge on that. और हमारे वेबसाइट्स के लिंक, कोर्सेज के लिंक, बहुत सारे लिंक्स अवेलेबल हैं डीमैट्स के लिए, तो वो आप अपनी कन्वीनियंस के अकॉर्डिंगली उनको यूज़ कर सकते हैं। चलिए वापस आते हैं और देखते हैं कि हमारे पास क्या-क्या फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से निफ्टी ने रिसेंटली ग्रो किया। देखिए निफ्टी अभी क्या है, रन अवे गैप में चल रहा है। Run away gap, sorry run away gap, ये क्या होता है? ये गैप होता है कि मान लीजिए ये एक गैप बना, तो ये इसका लो है, मान लीजिए ये लो और हाई है, तो अगले दिन बिना लो को टच करे, उससे अगली बार फिर से बिना लो को टच करे, तो इस तरह के जो गैप बनते हैं वो बनते हैं रन अवे गैप में। तो निफ्टी इस टाइम पे रन अवे गैप लगातार क्रिएट कर रहा है, तो आपको भी थोड़ा सा ध्यान देखना पड़ेगा। दूसरी चीज, अभी तक क्या था, अभी तक हमारे पास में बैंक निफ्टी थोड़ा सा वीक था, बैंक निफ्टी, लेकिन लास्ट सेशन में एसबीआई और आईसीआईसीआई बैंक दोनों ने मिलके बैंक निफ्टी को भी वापस से लाइफ टाइम हाई पे लाकर खड़ा कर दिया है। अब यहाँ पर जो लास्ट वीक में हमारे पास में, लास्ट वीक से शुरू करें तो ये तो एक जो लास्ट सेशन के हमारे फैक्टर्स रहे हैं। लास्ट वीक में जो डेवलपमेंट हुई, last week I mean to say starting from Monday, last week में या उससे पहले, तो पहला तो ये था कि अब ये कंफर्म होता जा रहा है, I am not a political guy, but जो मैं सुन रहा हूँ वही चीज़ आपको बता रहा हूँ, ये कंफर्म होता जा रहा है जो कमिंग गवर्नमेंट आएगी वो बीजेपी ही फॉर्म करेगी, तो इसकी वजह से इन्वेस्टर कम्युनिटी काफी खुश है। दूसरा अभी क्या हुआ है, इसी के साथ साथ में दूसरा न्यूज आ गया जहां पर फेड का जो फेड मीट था उसका आउटकम आया। उन्होंने कहा अगले साल हम रेट कट के बारे में जो बात करेंगे और हो सकता है तीन रेट कट हम अगले साल में लेकर आएं। उसकी वजह से काफ़ी अच्छी मूवमेंट आपने निफ्टी में देखा। क्या होता है जब भी रेट कट होते हैं तो इन्वेस्टमेंट थोड़ा सा ज़्यादा अट्रैक्टिव हो जाती है और इसका असर आपने IT sector में भी देखा। और इससे एक और फायदा होता वो होता है हमारे एफ आई आई इनफ्लो का। एफ आई आई इनफ्लो का हमारा शुरुआत हो जाती है हमारी मार्केट के अंदर। और ये सारे फैक्टर्स देखिए, हमने जो एक कॉमन फैक्टर्स है ये हमने देखे when it comes to the development और जो एक अच्छी न्यूज़ थी, ठीक है। एक और ऐड कर देता हूं मैं यहाँ पे, लेकिन वो भी ऐड नहीं करता हूँ, पहले इसको बात करते हैं। देखिए ये जो लाइन है जो आप यहाँ देख रहे हैं, ये uh, जो कैंडल्स हैं और कैंडल के नीचे एक लाइन है। जो कैंडल है ये है Nifty, so this is Nifty, और जो ये लाइन है बैंक निफ्टी। तो हम मैं यहाँ पर कंपैरिजन दिखा रहा हूँ कि निफ्टी ने एक हाई बना लिया है, बैंक निफ्टी अभी भी थोड़ा सा पीछे है। इंपॉर्टेंट फैक्टर जो है वो हम फोकस करेंगे बैंक निफ्टी के ऊपर, क्योंकि इसी टाइम पे बैंक निफ्टी एक ऐसा इंडेक्स बचा है जो निफ्टी को और फर्दर राइज करा सकता है। सिर्फ एक फैक्टर है, प्लस IT of course, जो अभी हमने बात किया था कि फेड रेट्स के जो पॉजिटिविटी है कि वो कम करेंगे, उसका असर IT पे देखने को मिला। और इस टाइम पे सारा जो फोकस रहेगा, सारा जो हमारा आ, सबकी नज़र रहेगी वो रहेगी बैंक निफ्टी के मूवमेंट पे। तो हमें क्या करना है, निफ्टी के साथ साथ में थोड़ा सा बैंक निफ्टी के ऊपर भी ध्यान देना है। दूसरी बात, तो ये हो गया एक पॉइंट जिसके ऊपर आपको ध्यान रखना है, वो है बैंक निफ्टी। सेकंड पॉइंट क्या है, यहां पर ध्यान दीजिएगा, ये हमारे पास एक गैप है, ये हमारे पास दूसरा गैप है, ये तीसरा गैप है। तो ये जब हमारे गैप बनते हैं ना, इस चीज को ध्यान से सुनिएगा, जो हमारे गैप बनते हैं ये गैप फ्यूचर में, फ्यूचर में आपके लिए सपोर्ट का काम करते हैं। तो जो भी गैप बनते हैं उनका जब फिलिंग होती है वो फिल नहीं होता, बेसिकली वो सपोर्ट लेना शुरू कर देता है इंडेक्स उस टाइम। तो ये जो गैप है ये हमारे लिए एक और पॉजिटिव पॉइंट रहेगा। तो ये सेकंड पॉजिटिव पॉइंट है दैट जो हमारे अब रिसेंट गैप बने हैं, पहला गैप आपका इधर बना है, दूसरा गैप आपका इधर बना है, तो जो रिसेंट गैप हमारे बने हैं ये रिसेंट गैप ही हमारे लिए अब अगली मूवमेंट या अगले सपोर्ट के लिए काम करेंगे। Make sense? तो अब हमारे पास में ये हो गया एक पार्ट जो हम पॉजिटिव की बात कर रहे थे। नेगेटिव बात नहीं है, मैं पॉजिटिव का इसलिए बोल रहा हूं कि जो मैं अभी आपको बताने वाला हूं वो पॉजिटिव नहीं होगा, वो थोड़ा सा डेटा वाइज हम बात करेंगे। ये जो निफ्टी का चार्ट आप देख रहे हैं, यहाँ पर मैंने फिबोनाची प्लेस किया हुआ है, फिबोनाची। तो फिबोनाची में अगर आप देखेंगे तो ये उसका, ये हम टारगेट क्या मान रहे थे, 21,000, 21 के ऊपर हमने टारगेट कितना सोचा था, 21,400 लेके 450, उसने जो हाई बनाया है वो है 492, हमारे पास इसके अकॉर्डिंगली वो है 21,520। तो ये हमारा इमीडिएट टारगेट है। इसके ऊपर फिर हमारे पास बड़ा टारगेट निकल के आ रहा है, वो निकल के आ रहा है 22,200। तो ये लेवल अगर ब्रेक करता है तो हमारे पास में इस लेवल के लिए निफ्टी आगे बढ़ना शुरू कर देगा। लेकिन यहां पर मैं स्टार लगा रहा हूं, स्टार क्यों लगा रहा हूं वो भी जानिएगा। देखिएगा अभी हमारे पास में जो गैप्स बने हैं उन गैप्स के बेसिस पे अगर मैं आपसे कहूं तो हमारे पास में आ, मैंने लिख के रखे हुए सब कुछ याद नहीं होगा, तो मैंने यहां पर लिखा हुआ 21,420 और नीचे की तरफ 21,370। ये सपोर्ट जोन है हमारे लिए निफ्टी का। जब तक निफ्टी इस लेवल के ऊपर है, तब तक निफ्टी इस लेवल को आराम से टच कर सकती है। और ये छोटा सा हर्डल है, ये माइनर हर्डल है, क्योंकि इस टाइम पे मार्केट भयंकर फोमो के शिकार है और ये फोमो अभी खत्म नहीं हुआ है, यहाँ से तो और चलेगा। तो इसके चलते हुए ये कोई मुश्किल काम नहीं है कि निफ्टी अगर ट्वेंटी वन फाइव हंड्रेड को क्रॉस कर लेती है तो twenty two thousand two hundred को टच नहीं कर सकती, बहुत आराम से टच कर लेगी। फोमो की जब फेज चलता है ना, फोमो फेज में यही सब देखने को मिलता है। तो ये एक और फैक्टर है हमारा, तो ये सेकंड, ये थर्ड फैक्टर मान लीजिए, ये फोर्थ फैक्टर मान लीजिए कि जहां तक निफ्टी के पास में सवाल है कि निफ्टी इस लेवल को अगर होल्ड कर लेता है तो निफ्टी के लिए टारगेट रेडी हो जाएगा। चलिए अब एक पॉइंट है हमारे पास, इन केस ये अगर लेवल ब्रेक कर देता है निफ्टी, क्यों ब्रेक कर देता है पहले वो भी समझिएगा। जनवरी 15 से, जनवरी 15 से क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स आने वाले हैं, रिजल्ट्स, ठीक है। और उससे पहले कभी-कभी क्या होता है आप भी जानते हैं, इवेंट से पहले क्या होता है, प्रॉफिट बुकिंग आ जाती है, ये आपने कई बार देखा भी होगा। तो ये अगर प्रॉफिट बुकिंग आती है तो समझ जाइएगा कि आपके लिए वो माइनर प्रॉफिट बुकिंग है और ये प्रॉफिट बुकिंग हमारी स्मॉल कैप में बहुत स्ट्रांग रहेगी। स्मॉल कैप में, क्योंकि अगर, अ, निफ्टी 5% करेक्ट करता है तो स्मॉल कैप 20% तक करेक्ट कर सकते हैं। इतना बड़ा मोमेंट आपको स्मॉल कैप के अंदर देखने को मिलेगा। तो हमारे पास इसके नीचे कौन सा लेवल अवेलेबल है, इसके नीचे हमारे पास जो लेवल अवेलेबल है वो है ट्वेंटी वन, अ, वन फिफ्टी से लेके, अ, ट्वेंटी, ये वाला जल कहाँ गया हमारे पास, ये वाला, ये वाला पॉइंट 2900 का। तो ये लगभग 200 पॉइंट का आपके पास में नीचे जोन बनेगा इस जोन के ब्रेक होने के बाद में। और क्यों बनेगा, profit booking before Q three results. तो ये पूरा पूरा जो है हमारे लिए रेडी हो जाएगा। अगर अब आपको कोई ट्रेड लेना है यहाँ पर तो आप क्या करेंगे, पहले तो एक काम कीजिएगा, एनएसई ऑप्शन चेन ओपन करेंगे, एनएसई ऑप्शन चेन। तो इस ट्रेड के अकॉर्डिंगली हमें क्या करना है, आपको यहाँ पर जाना है। एनएसई का ऑप्शन चेन अगर देखेंगे ये कुछ आपको ऐसा नजर आएगा। यहाँ पर आपको, अ, फोकस करना है दैट ये 93, 38, 73, उसके अगेंस्ट में 57 ऑलमोस्ट डबल है, लेकिन हाँ नया एडिशन बहुत अच्छा हुआ है। यहाँ पर 22, 82, यहाँ पर देखेंगे 28, 29, तो लगभग ये जो लेवल है ये अब हमारे लिए डिसिसिव लेवल है और ये थोड़ा सा भी हमारे लिए रेसिस्टेंस है। रेसिस्टेंस का मतलब ये नहीं होता कि मार्केट नीचे गिरेगा, रेसिस्टेंस का मतलब ये होता है कि मार्केट यहाँ पर होल्ड कर सकता है और अगर ये ब्रेक हुआ वॉल्यूम के साथ में तो अगला टारगेट हमारा एक बड़ा सा निकल के आएगा, कम से कम नहीं 200 पॉइंट तो आपको देखने को मिलेंगे। और इसके नीचे जैसे अभी हमने डिस्कस किया था कि 420 से लेके 370, ये आप यहाँ देख भी रहे हैं, ये सपोर्ट है, सब इमीडिएट सपोर्ट है। ये ब्रेक हो जाएगा तो डेफिनेटली एक बार निफ्टी 21,000 को टच करेगी। एक और फैक्टर ऐड कर लीजिएगा, वो है आपका मंथली एक्सपायरी, ठीक है। तो अब आपको करना क्या है, आपको एक जोन बनाना है, एक रेंज बनानी है। रेंज क्या बनानी है, ये आप क्या कर सकते हैं, यहां पर जाइएगा, आपको रेंज बनानी है, अ, 2900 का और 2500 का, ये थोड़ा रिस्की रहेगा, सॉरी 21500 ये थोड़ा रिस्की रहेगा। मैं कहूँगा तो इसको आप 21100 कर लीजिएगा, ऊपर की तरफ 21700 कर लीजिएगा कमिंग वीक के लिए। और आप इसका, इसको आप क्या करेंगे, इसको आप आ, सेल करेंगे पुट, इसको आप सेल करेंगे कॉल। इन दोनों को हेज करने के लिए आप क्या करेंगे, ट्वेंटी नाइन हंड्रेड का ये आप रखिएगा दिसंबर एंड, दिसंबर एंड इमीडिएट नहीं, उससे अगले वीक। यहां पर आप आएंगे, इसको करेंगे आप पुट बाय और ट्वेंटी वन नाइन हंड्रेड का कॉल बाय। ये एक स्ट्रेटजी बनती नजर आ रही है जिसमें लो रिस्क रहेगा आपका, लगभग कुछ नहीं चालीस हजार के आसपास का आपका मैक्सिमम जो कैपिटल रिक्वायरमेंट रहेगा और मैक्सिमम रिस्क आई थिंक अठारह सौ दो हज़ार से ऊपर का रिस्क आपको नहीं रहेगा फॉर टू वीक्स। रिटर्न्स अच्छे मिल जाएंगे। तो यही एक स्ट्रेटजी है जिसके बेसिस पे आप इस टाइम पे काम कर सकते हैं और ये हमारा कमिंग वीक या उसके अगले वीक के लिए रेंज रहेगा। और जितने फैक्टर्स अभी हमने डिस्कस किए हैं कि हमारे पास में क्या-क्या चीज़ें अवेलेबल है और क्या-क्या सब कुछ है, तो उन फैक्टर्स को देखते हुए आपको थोड़ा ध्यान देना है। और रिट्रेसमेंट की अगर बात करें तो रिट्रेसमेंट के बेसिस पे निफ्टी अपने सारे सारे लेवल्स को एग्जॉस्ट कर चुका है, लेकिन जब फोमो का अटैक आता है तो ये हमारे लेवल्स ऐसे हवा में उड़ जाते हैं और इस बात को आप भी ध्यान रखें। लो रिस्क के साथ में ट्रेड करेंगे, कोई भी लॉन्ग पोजीशन लेके मत चलेगा और इलेक्शन से पहले थोड़ा सा Profit Booking के लिए रेडी रहिएगा। जितना ऊपर से Profit Booking आएगी उतना ज़्यादा हमें प्रॉफिट मिलेगा। और कोई भी अगर आपको रिवर्स ट्रेड लेना है तो 30 मिनट टाइम फ्रेम पर सुपर ट्रेंड या पीसार लगाइएगा, सुपर ट्रेंड या पीसार, पीसार। और जब वो आपको बोले सेल, तभी आपको कॉल से एग्जिट करना है और पुट बाय करना है, कॉल एग्जिट या पुट बाय, पुट बाय, उसके अलावा कुछ नहीं। अदरवाइज जो स्ट्रेटजी हमने डिस्कस किए वो आप प्लेटफॉर्म अपने डिप्लॉय कर सकते हैं। तो गाइज ये रहेगा हमारा निफ्टी का आउटलुक फॉर कमिंग वीक। और जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। मिलेंगे अगली वीडियो में, until then take care, have a nice day, bye.